शेहर में आए दिन च्रेंस नाच्रुन के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं वहीं भरतवारा से ऐसा ही एक मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि भरतवारा में रहने वाली एक व्रद महिला की गले से चेन खीच कर एक आरूपी फरार हो गया कलम्ना पुलीस ने आरूपी को गिरफतार कर हिरासत में लिया है साथ ही चेन और बाइक जब्ट की गई है आगे की जाच पुलीस कर रही है उसी दिन से हमारी पूरे डीवी टीम ने उस आरूपी का शोत लिया उसमें सभी टेकनोलोजी को यूज किया उसका मोबाइल उसका ट्रेसिंग फुटेज उसके फुटेज हर जगा पर भेजी पूरे आजू-बाजू की एरिया में उसको धुना लेकिन उसका लोकेशन और यह सभी चीजे और अस्ता जिस रस्ते से जा रहा था वो जुने कामपी नहीं कामपी की एरिया में आ रहा था तो इस गुना पर और लोकल इंटिलेजन्स का सहायता लेकर हमने उस आदमे को दो-तीन दिन के अंदर ही पकड़ लिया चैन उसके हाथ से जो चैन उसने चींड़ी की वो भी हमने बदाब कर ली है और जिस बाइक से उसने उसने चैन स्नैचिंग करते हाथा वह बाइक हमने अपने आवी कारवाई उस आरोपी का नाम है मुहम्मद सोहल वल्द मुहम्मद अबजल उमर 24 साल और जुनिक अमपिकाई रहने वाला है जो महिला है आपला आमला धुमन यादो हुए 60 भरतवाला रोर जुनिक अमपिक कलमना यहाँ पर रेखे थी इस कारवई में मान्येज गुनफाई सर एसिटी क कारवेती हैं इंडियन पॉनिचर वर्क एंड मैनुफेक्चरर उदैने करमाने वारा रिंग रोड नाकपूर अधिक जानकारी कले संपर करे 9700409512 पर